Welcome back to part 2 of MVVM series. और इस पार्ट में मैं आपको दिखाऊंगा कैसे हम लोग डेटाबेस में कैश करते हैं हमारा जो भी रिस्पांस नेटवर्क से आता है। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे क्रिएट करेंगे रूम डेटाबेस को। तो मैं यहाँ लोकल पैकेज लेवल पे जाके राइट क्लिक न्यू और यहाँ पे मैं पैकेज क्रिएट करूँगा जिसका नाम होगा रूम। और इस रूम के अंदर मैं जाऊँगा यहाँ पे एक Kotlin class create करने जिसका नाम मैं दूंगा नंबर फैक्ट DB। Alright, यहाँ पे ये क्लास होगी और ये नॉर्मल क्लास नहीं, ये एक एब्स्ट्रैक्ट क्लास होगी। तो उसके लिए मैं यहाँ पे इसको एब्स्ट्रैक्ट से ऐड कर देता हूँ एब्स्ट्रैक्ट। एंड then after इस क्लास को मैं एक्सटेंड करूँगा अपने रूम डेटाबेस से। टॉप पे यहाँ पे एक एनोटेशन जाएगी डेटाबेस की और इसके अंदर मैं पास करूँगा एंटिटीज़। ऑलराइट, सो ये हमारी एंटिटीज़ है, मतलब जिस टाइप का डेटा हम यहाँ पे स्टोर करना चाहते हैं वो बेसिकली एक एंटिटी होती है। और then after यहाँ पे हमको पास करना पड़ेगा वर्जन नंबर। तो ये मेरा पहला है तो इसलिए मैं 1 पास करूँगा। और एक और ऑप्शन है एक्सपोर्ट स्कीमा, तो एक्सपोर्ट स्कीमा मैं यहाँ पे फॉल्स कर दूंगा। ऑलराइट, इसके अंदर हमें क्रिएट करेंगे कंपेनियन ऑब्जेक्ट और कंपेनियन ऑब्जेक्ट के अंदर होगा हमारा फंक्शन जिसका मैं नाम दूंगा गेट इंस्टेंस। ये एक्सेप्ट करेगा एक कॉन्टेक्स्ट। ऑलराइट, और ये मेरे को रिटर्न करेगा हमारा number fact DB. So number fact DB, इसके अंदर मैं यहाँ पे रिटर्न स्टेटमेंट लिख के room dot database builder pass context in here, then after pass our class. तो हमारे केस में हमारा क्लास का नाम है number fact DB। <clears throat> सो ये होगा क्लास जावा और यहाँ पे हमें नेम पास करना होगा, तो मैं सिंपली यहाँ पे DB पास कर देता हूँ। एंड then after हम इसको बिल्ड कर लेंगे तो हमारा जो भी इंस्टेंस है वो नंबर फैक्ट DB का वो हमको सक्सेसफुली मिल जाएगा। एंड then after हम डायरेक्ट मैनिपुलेशन नहीं कर सकते अपने डेटाबेस में, इसके लिए एक बेसिकली एक तरीका दिया गया है, हम उसकी मदद से इस रूम डेटाबेस में क्रड ऑपरेशन को परफॉर्म कर सकते हैं। तो उसको हम लोग बोलते हैं डेटा एक्सेस ऑब्जेक्ट। सो वो हमको अब क्रिएट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे इस रूम पैकेज लेवल पे राइट क्लिक न्यू, और क्योंकि वो एक इंटरफेस है तो यहाँ पे जाके इंटरफेस सेलेक्ट करेंगे। Then after हमारा नाम होगा number fact DAO, number fact DAO interface annotated with DAO। Alright, after annotation यहाँ पे हम अपना क्रड ऑपरेशन लिखेंगे। तो सबसे पहला वाला जो मैं लिखने वाला हूँ वो होगा इंसर्ट। सो इंसर्ट और इसके अंदर मैं पास करूँगा ऑन कॉन्फ्लिक्ट। सो और कॉन्फ्लिक्ट स्ट्रेटजी को मैं रिप्लेस कर दूंगा। बेसिकली जब भी कोई प्राइमरी की दो कोलाइड होंगी तो उस केस में मैं नई वाली जो आएगी डेटा उसको मैं उस पुराने वाले डेटा के ऊपर राइट कर दूंगा। तो ये एक सस्पेंड फंक्शन होगा और इसका नाम होगा इंसर्ट। अभी इंसर्ट क्या करना है, कोई एंटिटी होगी तो एंटिटी तो हमने क्रिएट की नहीं। वेल, इस लोकल में जो हमारा रिस्पॉन्स है जो हमारे नेटवर्क द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है, मैं उस रिस्पॉन्स को ही एंटिटी में कन्वर्ट कर दिया हूँ। तो कैसे किया हूँ, ये हमारा एंटिटी के इसको एनोटेट किया हूँ और हर एंटिटी के पास होती है उसकी एक प्राइमरी की, जिसके थ्रू हम उसको आइडेंटिफाई यूनिकली कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्राइमरी की हमारे नंबर को बनाई है। ऑलराइट, तो ये ऑटो जनरेट मैंने फॉल्स कर दिया है। तो चलेंगे अपने डाओ में और यहाँ पे हम इंसर्ट करेंगे अपना नंबर रिस्पॉन्स। अगर आपको कोई आवाज़ आ रही है तो सॉरी यार, बस 2 सेकंड की बात है। तो यहाँ पे इंसर्ट करने के बाद अभी मेरे पास ऑप्शन आता है, मैं मतलब मेरे पास जो दूसरा हमारा ज़रूरत है, रिक्वायरमेंट है, वो है कि हमें डेटा लेना भी है। तो उसके लिए यहाँ पे क्वेरीज का एनोटेशन यूज़ करते हैं हम लोग। तो यूज़ करेंगे क्वेरी <clears throat> और इसके अंदर हम लोग सेलेक्ट ऑल फ्रॉम, अब टेबल का नाम वही होगा जो हमारे एंटिटी का नाम होगा by default. So number response, so suspend function get all data, और ये हमको रिटर्न में देगा list of number response. Alright, so ये हमको यहाँ पे सक्सेसफुली मिल गया है। तो अभी हम जाएंगे अपने डेटाबेस में अगेन और यहाँ पे एक एब्स्ट्रैक्ट फंक्शन क्रिएट कर लेंगे। तो बेसिकली ये इंटरफेस का इम्प्लीमेंटेशन जो है वो रूम द्वारा लिखा जाएगा। तो उसके लिए गेट डाओ और ये हमको रिटर्न करेगा हमारा number fact DAO. Alright, so अभी इसके बाद हम जाएंगे अपने रिपोजिटरी में, क्योंकि हम लोग रिपोजिटरी में ही डेटाबेस में एंट्री करेंगे। तो उसके लिए अभी मैंने बोला कि हम लोग डाओ का यूज़ करते हैं अपने डेटाबेस से कम्युनिकेट करने के लिए। तो यहाँ पे हमें क्या वेरिएबल पास करना होगा, आप थोड़ा सोच के बताइए। सोच लिए हो तो सही है। यहाँ पे मैं DAO को पास करूँगा। So private val number DAO, number fact DAO. Alright, so मैंने यहाँ पे पास तो कर दिया, लेकिन हम जब हिल्ट में इसको इंजेक्ट किए थे तो let me show you the Hilt one. So यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं आप, हम लोग को एक एरर मिल रही है। तो इसके लिए बेसिकली हमको यहाँ पे इंजेक्ट करना होगा हमारे डेटा एक्सेस ऑब्जेक्ट को। तो उसके लिए पहले मैं एक फंक्शन लिख देता हूँ कि कैसे वो प्रोवाइड करेगा उस चीज़ को। तो प्रोवाइड, ये बेसिकली सिंगलटन होगा, फंक्शन प्रोवाइड DAO, और इसके अंदर हमें पास करना होगा हमारा कॉन्टेक्स्ट। तो उसके लिए मैं @ application context then context context and it will return, ये रिटर्न करेगा हमको हमारा डाओ। तो उसका नाम है number fact DAO, and then after use return by using our db, तो number db, number fact db dot get instance, pass context in here and then after get DAO। तो हमें सक्सेसफुली हमारा डेटा एक्सेस ऑब्जेक्ट मिल जाएगा। और इसकी मदद से मैं यहाँ पे बेसिकली क्या काम करूँगा, एक नंबर फैक्ट डाओ बनाऊंगा और इसको यहाँ पे पास कर दूंगा।
<clears throat> तो यहाँ पे ये सक्सेसफुली इंजेक्ट हो गया है। और इसके बाद मैं चलता हूँ अपने रिपोजिटरी में। ऑलराइट, तो ये हमारा रिपोजिटरी है और यहाँ पे हमको रिस्पॉन्स मिल रहा है। तो रिस्पॉन्स जब भी सक्सेसफुल हो तो मैं यहाँ पे एक इफ़ का कंडीशन लगा लेता हूँ, if response is successful. तो रिस्पॉन्स जब भी सक्सेसफुल हो तो हमें बेसिकली हमारा नंबर फैक्ट डाउ का यूज़ करके हमें उसमें इंसर्ट करना होगा वो रिस्पॉन्स को। तो उसके लिए अभी मैं यहाँ पे एक काम करूँगा, मैं इस रिस्पॉन्स से हमारा जो बॉडी होगा वो लूँगा और मैं इसको चेक करूँगा कि ये नल तो नहीं। तो यदि ये नल नहीं है डाउ को पेस्ट कर दूंगा और then after मैं इसको इंसर्ट कॉल करके यहाँ पे मैं एक पास कर दूंगा। तो अभी हमारा डेटा जो है, यदि रिस्पॉन्स सक्सेसफुल रहा तो डेटा हमारे डेटाबेस में चला जाएगा। ऑलराइट, तो इसको देखना भी तो होगा कहीं, तो उसके लिए मैं काम करता हूँ, सबसे पहले तो अपने व्यू मॉडल में जाता हूँ क्योंकि सारा काम पहले मैं यहाँ पे निपटा देता हूँ, then after मैं एक्टिविटी क्रिएट करूँगा। तो ऑलराइट, तो मैं काम करता हूँ, मैं यहाँ पे एक वेरिएबल ही क्रिएट कर लेता हूँ। तो प्राइवेट वैल, और इसका मैं नाम देता हूँ हिस्ट्री। सो हिस्ट्री, और इस हिस्ट्री में म्यूटेबल लाइव डेटा, और इसका जो टाइप होगा वो होगा list of number response. So number response. तो यहाँ पे मैं इसको सीधा इनिशियलाइज कर देता हूँ एंड then after मैं यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट करूँगा। So let me append this thing here. So after that मैं यहाँ पे एक हिस्ट्री क्रिएट करूँगा और ये टाइप होगा हमारा लाइव डेटा का। लाइव डेटा जो कंटेन करेगा लिस्ट ऑफ नंबर रिस्पॉन्स, और इसको मैं सीधा इनिशियलाइज करा दूंगा अपने म्यूटेबल लाइव डेटा वाले हिस्ट्री से। ऑल राइट, सो यहाँ पे मैं एक फंक्शन क्रिएट करता हूँ, फंक्शन, और यहाँ पे नाम दूंगा मैं गेट ऑल डेटा, और इसकी व्यू मॉडल की स्कोप की मदद से मैं यहाँ पे इसको जो भी हमारा हिस्ट्री है, बेसिकली जो भी हमारा सेव डेटा है वो उसको इस हिस्ट्री वाले <clears throat> mutable data में पोस्ट कर दूंगा। तो post value by using our repo we are going to get the number fact. So basically यहाँ पे हमें नंबर फैक्ट मिल रहा है, तो हमें रिपोजिटरी में एक और मेथड क्रिएट करना पड़ेगा जिसकी मदद से हम रूम डेटाबेस से डाटा को लें। तो सिंपल ही है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं है। तो क्योंकि ये सस्पेंड फंक्शन है तो यहाँ पे मैं नाम दूंगा इसका get all DAO, गेट ऑल डेटा, तो ये मुझे रिटर्न करेगा list of number response, number response, और यहाँ पे मैं रिटर्न कर दूंगा, क्योंकि मेरे पास इंस्टेंस है इस नंबर फैक्ट डाओ का, तो यहाँ पे मैं उसको यूज़ करूँगा number fact DAO dot get all data, and यहाँ से हमको डेटा मिल जाएगा। Then after number view model में हमको जाना है और रिपोजिटरी का यूज़ करके मुझे वही गेट ऑल डेटा का कॉल करना है, और यहाँ पे सब कुछ ठीक है। तो ये हमारा फंक्शन हो गया। ऑलराइट, और इस हिस्ट्री की मदद से मैं इसको ऑब्जर्व करूँगा, हमारा जो एक्टिविटी मैं क्रिएट करूँगा। तो यहाँ पे सारी चीज़ें हो चुकी हैं, डेटा को हम लोग यहाँ पे इंसर्ट कर रहे हैं और इसकी मदद से यहाँ डेटा को डेटा डाओ से ले रहे हैं। ऑलराइट, सो अभी मेरे को नई एक्टिविटी चाहिए, तो मैं अभी उस एक्टिविटी को क्रिएट करूँगा अपने MVVM package level के ऊपर। सो यहाँ पे right click, new activity, empty activity, और इस एक्टिविटी का नाम होगा history activity. So history activity finish, और यहाँ पे सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। इसको मैं जल्दी जल्दी एनोटेट कर देता हूँ Android एंट्री पॉइंट से, और इसका जो लेआउट है उसमें जाते हुए स्प्लिट मोड में इस कंस्ट्रेंट लेआउट को रिमूव कर दूंगा मैं, और इसके बाद इसके अंदर मैं यहाँ पे क्रिएट करूँगा एक recycler view, match parent, match parent, और इसकी जो आईडी होगी वो मैं इसको रिसाइकलर ही दूंगा, और यहाँ पे लेआउट मैनेजर होगा, वो लीनियर लेआउट मैनेजर होगा। ऑलराइट, सो अभी इसके बाद मुझे अभी होल्डर क्रिएट करना पड़ेगा, तो उसके लिए राइट क्लिक, लेआउट पर राइट क्लिक करेंगे, न्यू पे जाएंगे, लेआउट रिसोर्स फाइल, और यहाँ पे नाम दूंगा मैं व्यू होल्डर, सिंपल रहेगा ना, व्यू होल्डर हिस्ट्री नाम दे देता हूँ, अच्छा रहेगा। ओके, स्प्लिट मोड, इस कांस्टेंट लेआउट को मैं यहाँ पे रिलेटिव लेआउट में कन्वर्ट कर दूंगा, रिफॉर्मेट करूँगा, इस चीज़ को रैप कंटेंट करूँगा, यहाँ पे मैं डेटा बाइंडिंग लेआउट में कन्वर्ट करूँगा। Then after इसके अंदर मैं बेसिकली इस रिलेटिव लेआउट को हटा के यहाँ पे लीनियर लेआउट का यूज़ कर लेता हूँ, मेरे लिए आसानी हो जाएगी। और जो ओरिएंटेशन है मेरी वो मैं इसको हॉरिजॉन्टल प्रोवाइड कर देता हूँ, और मैं यहाँ पे पैडिंग 16 dp provide कर देता हूँ, थोड़ा अच्छा लगेगा। Then after यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा टेक्स्ट व्यू और wrap content, wrap content, and then after यहाँ पे मैं एक स्टाइल पास कर दूंगा, और मैं स्टाइल यूज़ करूँगा टाइटल दोनों के लिए ही, थोड़ा बोल्ड लगेगा तो आप लोगों को सही से दिखेगा। तो ठीक है, यहाँ पे ये चीज़ हो चुकी है। और इसके बाद टूल्स डॉट टूल्स कॉलन टेक्स्ट, तो ये हमें प्रीव्यू के लिए यूज़ करते हैं टूल्स, तो इसका मैं डिक्लेरेशन कर दिया हूँ, और यहाँ पे मेरा नंबर होगा, तो मैं यहाँ पे मान लीजिए 12 पास कर दिया। और एक्चुअल टेक्स्ट जो मैं यहाँ पे देने वाला हूँ, तो इस डेटा टैग में मैं एक वेरिएबल क्रिएट कर लूँगा वेरिएबल, और जिसका नाम मैं दूंगा नंबर response. So number response, spelling सही है। और यहाँ पे मैं मेरे को करना होगा इंपोर्ट नंबर रिस्पॉन्स को, तो वेट फॉर अ मोमेंट, यही वाले को। और यहाँ पे at the rate pair of parenthesis number response, यहाँ पे मेरे को पास करना होगा नंबर को, क्योंकि ये नंबर है तो हम यहाँ पे नंबर नहीं पास कर सकते, इसलिए हमको स्ट्रिंग डॉट वैल्यू ऑफ की मदद से इस चीज़ को स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना होगा। ऑलराइट, सो अभी मैं सिंपली इसी को कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा और यहाँ पे मैं एक और एट्रीब्यूट है लेआउट वेट, तो उसको मैं 1 प्रोवाइड कर दूंगा। और मार्जिन यहाँ पे मैं कुछ स्टार्ट से प्रोवाइड कर दूंगा, लेट से 10 dp, और मार्जिन एंड से भी मैं इसको 10 dp provide कर दूंगा। ऑलराइट, सो यहाँ पे सब सही है, बस यहाँ पे मेरे को वैल्यू चेंज करनी है और मैं यहाँ पे वैल्यू यूज़ करूँगा नंबर रिस्पॉन्स डॉट टेक्स्ट। तो अभी ये बिल्कुल तैयार है हमारा व्यू होल्डर। चलेंगे अपने एक्टिविटी हिस्ट्री XML part पे, इसको भी मैं कन्वर्ट कर लेता हूँ डेटा बाइंडिंग लेआउट में। चलेंगे अपने एक्टिविटी के Kotlin file में, तो हिस्ट्री एक्टिविटी है। सो यहाँ पे मैं सिंपली एक binding late init binding create करता हूँ और इसका मैं नाम दूंगा history activity, so sorry activity history binding. Alright, और मेरे को यहाँ पे यूज़ करना है हमारा व्यू मॉडल, तो मैं यहाँ पे पहले इसको कर लेता हूँ। सो व्यू मॉडल, और ये टाइप है हमारा नंबर व्यू मॉडल का बाई, और यहाँ व्यू मॉडल डेलीकेट की मदद से मैं इसको इनिशियलाइज करूँगा। इंपोर्ट कर लीजिए बाई प्रेसिंग ऑल्ट एंटर। तो उसके बाद मैं यहाँ पे अपने बाइंडिंग को इनिशियलाइज कराऊंगा बाइंडिंग, और by using data binding util set content view pass करेंगे अपना एक्टिविटी, और जो सेकंड आर्गुमेंट होगा वो होगा हमारा layout resource. So r layout dot history. इस सेट कंटेंट व्यू को हम लोग रिमूव कर देंगे। तो अभी हम लोग को क्रिएट करना होगा हमारा एडाप्टर। तो मैं यहाँ पे एडाप्टर क्रिएट कर चुका हूँ, तो ये हमारा एडाप्टर है यहाँ पे। बस मेरे को यहाँ पे कुछ चेंजेस करने हैं, क्योंकि हमारा जो ये व्यू होल्डर है वो एक सेकंड दूसरी क्लास जनरेट करेगी, जिसका नाम होगा यहाँ पे व्यू होल्डर हिस्ट्री। तो मैं यहाँ पे इसको व्यू होल्डर हिस्ट्री बाइंडिंग, क्योंकि ये बहुत सिंपल एडाप्टर है, मैं इसको क्रिएट नहीं करूँगा, आप इसको देख के ही समझ जाएंगे इसमें बेसिकली क्या हो रहा है। तो बाकी सब सिंपल है। यहाँ पे एक लिस्ट है और इस फंक्शन की मदद से हम उस लिस्ट में डेटा को सेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे तीन ओवरराइट फंक्शन है, on create view holder, get item count, जो कि इस लिस्ट का हमें काउंट रिटर्न करना होगा यहाँ पे, एंड सिंपली यहाँ से हम लोग बाइंड कर रहे हैं हमारे व्यू होल्डर में इस डेटा को। तो यहाँ पे शायद कुछ इंपोर्ट गलत हुआ है, तो मैं इसको मैं यहाँ से रिमूव करके इसको रिफॉर्मेट कर देता हूँ। ऑलराइट, तो मेरा जो अडाप्टर का नाम है वो है नंबर फैक्ट अडाप्टर। तो यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है ना इस अडाप्टर में, प्लीज़ कमेंट कर दीजिएगा, मैं इसको दूसरा वीडियो बना दूंगा। बहुत ज़्यादा रॉकेट साइंस नहीं है इस चीज़ में। चलते हैं हिस्ट्री एक्टिविटी में। ऑलराइट, सो यहाँ पे अभी हम लोग को हमारा जो रिसाइकलर व्यू है उसमें डेटा को बेसिकली हमारे एडाप्टर को सेट करना है। तो उसके लिए मैं यहाँ पे बाइंडिंग कॉल करूँगा रिसाइकलर और उसके बाद अप्लाई, और अप्लाई के अंदर मुझे रेफरेंस मिल गया है हमारे रिसाइकलर व्यू का। तो मैं यहाँ पे पास करूँगा एडाप्टर, और एडाप्टर होगा हमारा नंबर फैक्ट एडाप्टर। तो उसके लिए मैं यहाँ पे एक वेरिएबल क्रिएट कर लेता हूँ number fact adapter, number fact adapter, और उसका मैं एक फ्रेश नंबर फैक्ट एडाप्टर का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेता हूँ। एंड then after मैं यहाँ पे पास कर देता हूँ उस नंबर फैक्ट एडाप्टर को। So number fact adapter. Alright, so अभी इस व्यू मॉडल की मदद से हम लोग ऑब्जर्व करेंगे हमारे हिस्ट्री को। तो view model dot history dot observe pass करेंगे अपना व्यू लाइफ साइकिल ऑनर। तो बेसिकली ये फ्रेगमेंट हम लोग पास करते हैं, तो इसलिए मुझे याद रह गया। मैं यहाँ पे पास करूँगा दिस, क्योंकि हमारा एक्टिविटी ही बेसिकली ऑनर है इस केस में। और यहाँ पे एक लैम्डा फंक्शन होगा, ये बेसिकली हमको वो डेटा को रिटर्न करेगा। तो बेसिकली मैं यहाँ पे इसको पहले इंपोर्ट करता हूँ। तो I think मैं यहाँ पे कुछ इंपोर्ट नहीं किया हूँ, तो नाउ अभी ठीक है ये। सो आप देख सकते हैं ये हमको रिटर्न कर रहा है लिस्ट ऑफ नंबर रिस्पॉन्स। तो बेसिकली इसी लिस्ट ऑफ नंबर रिस्पॉन्स को हम सेट कर लेंगे हमारे रिसाइकलर नंबर फैक्ट एडाप्टर के लिस्ट में। तो यहाँ पे मैं सिंपली नंबर फैक्ट एडाप्टर को कॉल करूँगा, नंबर फैक्ट एडाप्टर, और सेट कंटेंट लिस्ट पास कर दूंगा it. सो मे भी यहाँ पे थोड़ा कोई प्रॉब्लम है। अच्छा, तो मैं जो रिक्वायर्ड है यहाँ पे वो है म्यूटेबल लिस्ट, और मैं पास कर रहा हूँ लिस्ट, तो मैं इसको म्यूटेबल लिस्ट में कन्वर्ट कर देता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो यस, ये यहाँ पे सेट हो चुका है। और इसको सेट करने से जस्ट ऊपर व्यू मॉडल मैं यहाँ पे इसका जो फंक्शन है गेट ऑल डेटा, इसको कॉल कर लेता हूँ। तो होगा क्या कि जैसे हम एक्टिविटी में जो हमारी हिस्ट्री एक्टिविटी जैसे हम इस पर लैंड करेंगे तो सबसे पहले हम इसको कॉल करेंगे। तो जब इसको कॉल करेंगे तो हिस्ट्री में जो है ये वैल्यू पोस्ट कर देगा, जो कि हमें मिलेगी हमारे रिपोजिटरी के गेट ऑल डेटा से। और गेट ऑल डेटा क्या है, गेट ऑल डेटा में हम लोग बेसिकली क्या कर रहे हैं, जो हमारा डाउ है उसका गेट ऑल डेटा कॉल कर रहे हैं, और ये गेट ऑल डेटा बेसिकली हमको रिटर्न कर रहा है list of number response from database. तो अभी आपको फ्लो भी समझ में आ गया होगा, कह रहा हूँ ना रॉकेट साइंस नहीं, आसान चीज़ है बिल्कुल।
तो इसके बाद हम लोग कहाँ पे थे यार, हम लोग अपने एक्टिविटी में थे शायद, यस हम लोग अपने एक्टिविटी में थे। तो जस्ट यहाँ पे हम लोगों ने I think सब कुछ कर लिया है, कोई चीज़ बचा नहीं है। तो बस हमको एक चीज़ करनी है और वो ये है कि कैसे हम लोग अपने फर्स्ट एक्टिविटी से इस एक्टिविटी पे आएंगे, मेन एक्टिविटी से हिस्ट्री एक्टिविटी पे कैसे आएंगे। अभी हम लोग क्रिएट करेंगे एक फ्लोटिंग एक्शन बटन हमारे फ्रेगमेंट में। तो उसके लिए हम लोग जाना होगा पहले हमारे फ्रेगमेंट पार्ट में, तो फ्रेगमेंट नंबर, और यहाँ पे लास्ट में मैं क्रिएट करूँगा एक floating action button. So floating action button wrap content, wrap content, और इसको जो है मैं यहाँ अलाइन करूँगा पेरेंट के एंड पे। सो पेरेंट के एंड पे मैंने ट्रू कर दिया और इसको मैं भी अलाइन करूँगा पेरेंट के बॉटम पे, तो ये भी पेरेंट के बॉटम पे आ गया है। इसको मैं थोड़ा मार्जिन प्रोवाइड कर देता हूँ, मार्जिन 16 dp, और इसका जो बैकग्राउंड है, सो बैकग्राउंड टिंट वो मैं कर देता हूँ purple 700। Alright, I think background, alright ठीक है। तो ये हमारा फ्लोटिंग एक्शन बटन है और इस पर जब मैं क्लिक करूँगा तो मुझे लैंड करना है हमारे हिस्ट्री एक्टिविटी पे। तो मैं यहाँ पे एक आईडी क्रिएट कर लेता हूँ, आईडी, और इस आईडी का नाम होगा go to history. Alright, so अभी मेरे को हिस्ट्री पे जाना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे फ्रेगमेंट पे आऊँगा, नंबर फ्रेगमेंट पे आऊँगा, और यहाँ पे ऑन व्यू क्रिएटेड में मैं यहाँ बिल्कुल टॉप पे ही बाइंडिंग, और यहाँ पे मेरे पास ऑप्शन होगा go to history dot set on click listener. So set on click listener, और यहाँ पे मैं एक इंटेंट क्रिएट करूँगा। सो बेसिकली मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पे सिंपली स्टार्ट एक्टिविटी को कॉल करता हूँ, इसके अंदर मैं एक इंटेंट को पास करता हूँ, इंटेंट इंपोर्ट करता हूँ। तो यहाँ पे मेरे को पास करना होगा require activity, and then after जहाँ पे हमको लैंड करना है, तो हमें लैंड करना है हमारे हिस्ट्री एक्टिविटी class.java में। तो मुझे इसको फिनिश नहीं करना है इस एक्टिविटी को। ऑलराइट, जो एक्टिविटी है जिस पे फ्रेगमेंट है मैं उस एक्टिविटी को डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहता, तो इस वजह से मैं इसको यहाँ पे रहने देता हूँ, फिनिश को कॉल नहीं करता हूँ। अभी बेसिकली हमें सिंपली रन करना होगा हमारा एप्लीकेशन, और यहाँ पे मेरे हिसाब से सारा चीज़ हो चुका है। तो मैं सिंपली अपने एप्लीकेशन को रन करता हूँ। तो हमारा एप्लीकेशन सक्सेसफुली रन हो चुका है। मैंने इस पर कुछ टेस्टिंग भी कर ली है, तो वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जब भी मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये हमारा कुछ डेटा है जो मैंने कैश कर लिया है पहले ही बेसिकली। तो मैं बैक पे जाता हूँ और यस, मैंने यहाँ पे एंटिटी में कुछ पास नहीं किया था, तो मेक श्योर करें आप नंबर रिस्पॉन्स को पास कर लें। Then after यहाँ पे जाके मैं यहाँ पे 32 नंबर का फैक्ट जानने की कोशिश करता हूँ, फेच करता हूँ मैं इसको। तो यहाँ पे कुछ हमको जो फैक्ट है वो मिल गया है। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा और मेरे को यहाँ पे 32 दिखना चाहिए। तो ये हमारा 32 रहा। तो इस टेक्निक से आप बेसिकली कैशिंग भी कर सकते हैं। ऑलराइट, सो यही था इस वीडियो में, और मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में जहाँ पे हम कुछ नई बातें सीखेंगे। तो ठीक है, इस सीरीज़ को यहीं पे डिसकंटिन्यू करते हैं और thank you यार इस वीडियो को देखने के लिए।